Good morning students, today I will explain about addition and subtraction बट इसमें addition और subtraction लिखा हुआ नहीं होगा इसमें हमें sign देखना है addition का sign होगा उसको हमें add करना और जो subtraction का sign होगा वापे में subtract करना है तो addition का sign तो यह होता है plus की तरह है ठीक है? plus होता है यह और subtraction का sign यह होता है तो हमें पहले पहचानना है कि कौन सा addition है और कौन सा subtraction है उसके बाद हमें करना है जैसे यह आपे subtraction का sign है 5 5 में से 5 गए तो मैंने समझाया था अगर कोई भी number उपर नीचे 7 हो तो वाँ पे 0 आएगा अब next यह 7 है तो यह हमारे पास 7 fingers है और 7 fingers में से 2 fingers तली गई तो कितनी बज़े 5 next अब यह addition का sign है अब मैंने यह भी बताया था कि 0 means nothing अगर हम किसी भी number में 0 एड करेंगे तो वापस वो की वही संख्या आएगी तो यह 6 आ गया और 3 3 में 1 और एड करना तो इसके लिए हम क्या करेंगे 3 से आगे 1 counting और कर लेंगे तो 3 के बाद में क्या था 4 तो हम यहाँ प प्लस 2 तो हम क्या करेंगे यह 4 फिंगर्स और इसके वाद हम 2 फिंगर्स और काउंट कर देंगे तो 1 2 3 4 5 6 next यह subtraction अब subtraction के लिए हम क्या करेंगे जैसे हमारे पास यह 8 फिंगर है 5 और यह 3 फिंगर अब इसमें से हमें 3 कट करना है तो 3 कट कर दिया तो how many left 1 2 3 4 5 इसी तरीके से next अब 4 है 4 में से 2 subtract करना है तो यह हमारे पास 4 फिंगर्स है और इसमें 2 सब्टेक्ट कर दी तो हमारे पास 1 2 2 बचे आपस addition तो 0 है तो same ही आ जाए गई यह आपे 3 है और 3 में 2 और एड़ करना तो यह पहले से हमारे पास 3 है और 3 में 2 और एड़ करेंगे 1 और 2 तो यह कितने होगे total 5 next 4 minus 0 0 means nothing तो वापस वो का वो ही number आ जाएगा और यह हमारे पास 5 फिंगर्स है और 5 में से बन गया तो 4 तो हम यह आपे 4 लिख देंगे next अब यह addition है 7 7 plus 0 equal to 7 and 5 5 plus 2 तो यह हमारे पास 5 फिंगर्स है इसमें 2 और एड़ कर देंगे तो 5 के वाद में 6 औ 7 next 5 minus 1 यह 5 finger से इसमें से minus 1 किया तो हमारे पास 4 finger बची अब 8 minus 2 तो यह 5 6 7 8 अब 8 में से हमें 2 minus करना यह 2 कर दिये तो हमारे पास कितने बचे 6 next यह भी subtraction है 3 minus 2 यह हमारे पास 3 fingers है 3 fingers में से 2 finger चले गई तो हमारे पास 1 बचा ठीक है अब 7 दिया हुआ है तो 7 यह 7 है 7 में से 1 गया तो हमारे पास 6 बचे 6 लिख देंगे यह addition है 5 plus 1 तो 1 है तो उससे एक आगे की counting कर लेंगे तो यह 6 हो जाएग और यहाँ पे भी 7 plus 1 है तो 7 से आगे 1 counting करेंगे तो 8 अब 4 minus 2 यह 4 fingers है इसमें से 2 गया तो 2 लिख देंगे next 7 minus 4 यह हमारे पास 7 है 1 2 3 4 5 6 7 अब इसमें से हमें 4 subtract करना है तो 1 2 3 4 तो हमारे पास कितने मचे 1 2 3 अब next है addition 4 plus 3 यह 4 fingers है इसमें हमें 3 और add करना है तो 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 और यहाँ पे 4 plus 0 equal to 4 इसी तरीके से हमें क्या करना है इसमें केवल sign पैचानना है हमें symbol पैचानना है यह addition का है यह subtraction का है उसके coding करना है thank you झाल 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